कि एबीसी ने एक बिजनेस इनमें invest किया और इसमें दिया हुआ कि इनका जो इन्वेस्टमेंट रेशियो है वो four ratio five ratio seven है। ठीक है, अब देखिए क्या है, यूजुअली अगर बिजनेस ये दोनों लोग कर रहे हैं और सारे लोग invest अगर इक्वल टाइम के लिए कर रहे हैं तो इनका प्रॉफिट रेशियो यही होगा, क्योंकि यही इनका इन्वेस्टमेंट रेशियो है, तो यही इनका प्रॉफिट रेशियो होना चाहिए। ठीक है, अब फिर ये कह रहा है कि लेकिन यहाँ सी जो है स्लीपिंग पार्टनर है। स्लीपिंग पार्टनर वो होता है ना जो काम नहीं करता है, वो पैसा लगा दिया, अब कह रहा है कि करो तुम लोग बिजनेस, मैं थोड़ा ना काम करूँगा, ठीक है, मुझे प्रॉफिट में कुछ हिस्सा दे देना। तो स्लीपिंग पार्टनर जो है ना वो ये प्रॉफिट जो रेशियो होता अगर वो स्लीपिंग ना होके एक्टिव या वर्किंग पार्टनर, वर्किंग जो है पार्टनर होता तो इस रेशियो में प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट होता। लेकिन चूंकि सी स्लीपिंग पार्टनर है, ये कह रहा है कि प्रॉफिट जो होगा उसका वो हाफ होगा जो उसका पहले उसको मिल रहा होता। ठीक है, अब देखो एसएससी ने इसको किस पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन बनाया। जब वो कह रहे हैं प्रॉफिट हाफ होता, सेवन का हाफ कितना होगा, थ्री पॉइंट फाइव होगा, तो फोर फाइव और ये वैल्यू आपकी हो गई थ्री पॉइंट फाइव। ठीक है, तो अब ये रेशियो होगा प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूशन का। ठीक, इसको अगर आप सिंप्लीफाई करोगे तो ये आ जाएगा eight ratio ten ratio seven, इस रेशियो में प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट करना है। अब ये कह रहा है अगर उनकी 36,000 की प्रॉफिट हुई जिसमें आपका 25% invest हो गया किसी और बिजनेस में, तो आप बताओ एक्चुअल प्रॉफिट बचा कितना, 36 का 75%। बेटर है आप 25% माइनस कर दो सीधे, 36,000 का 25% आप निकालोगे तो आ जाएगा 9,000, तो ये आपका बचेगा 27,000। ठीक है, अब ये 27,000 अगर आप इस रेशियो में डिवाइड करते हो तो देखो ये कितना आ गया, 25 पार्ट्स आपका 27,000 आ गया। बस अब कैलकुलेट करने मत लगना, समय की बर्बादी के उस्ताद लोगों कैलकुलेट मत करना। ठीक है, यहाँ से क्लियरली दिख रहा है कि 25 अगर 27,000 के बराबर है तो वन पार्ट क्लियरली मुझे दिख रहा है कि 1,000 से बड़ा होगा, तो जो ये B है इसका 10 पार्ट 10,000 से बड़ा होगा। तो ये कहानी है एसएससी के अकॉर्डिंग, जिस तरह से उन्होंने ये क्वेश्चन बनाया है उनकी भावनाएं ये हैं कि आप इसको ऐसे करोगे। अब देखिए जो दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू है वो ये है कि जब बात आती है स्लीपिंग पार्टनर की, तो अगर वो एक्टिव होता तो उसका जो प्रॉफिट होता, उसका जो प्रॉफिट होता वो 7 के करस्पॉन्डिंग होता, इस रेशियो में डिस्ट्रीब्यूशन होता। ठीक है, तो इस रेशियो में डिस्ट्रीब्यूशन होता। अब अगर वो एक्टिव पार्टनर नहीं है तो जो उसका अमाउंट है वो डिस्ट्रीब्यूट होना चाहिए, है ना, ए और B के बीच में। उस तरह से कैलकुलेशन आप करोगे तो आंसर आपको 10,800 नहीं मिलेगा। तो देखिए एसएससी की भावना ये थी कि आप इसको करोगे ऐसे। लैंग्वेज टर्म्स में जो थोड़ा बहुत कंफ्यूजन आपको हुआ है, they could have written the question in a better way. उन्हें क्वेश्चन को थोड़ा बेहतर तरीके से लिखना चाहिए कि उस तरह का कंफ्यूजन का स्कोप होना ही नहीं चाहिए अगर आपको लैंग्वेज वाइज थोड़ा सा भी कंफ्यूजन हो रहा है। अदरवाइज जो उनका आइडिया था क्वेश्चन का वो यही था। बाकी आपने चैलेंज किया है तो उनकी जो श्रद्धा होगी वो करेंगे वो।